आज मैं आपको मोटो जी टू कैसे हाट रिसेट करते हैं फॉर्मेट करते हैं वह इस वीडियो में बता हैं तो चलिए शुरू करते हैं कि सबसे पहले अपना स्मार्टफोन आप स्वीच आप कर लीजिए कि पावर आफ हो रहा है वह स्वीच आप कर लीजिए कि स्वीच आफ होने के बाद में आपको पावर बटन और वाल्यूम डाउन बटन दोनों एक साथ दबाना है प्रेस करके रखिए थोड़े दें फिर एक स्लाइड ओपन होगी उसमें आपको सिकन आप्शन में रिकोरी में जाके वाल्यूम बटन दबाना है इसे भाद में थोड़ा टाइम देता हिए अगा फिर इसके बाद में आपको यह नो कमेंट जो ऑप्शन दि दिहाает माप तावर बटन के साथ में वाल्यूम ऑप western दबाखे लखए उसके बाद में उसे छोड़ वाल्यूम वालुम डैंडाउन भाई उसके गने एक करना है आपको फूरा पूर पर कुछ निक 9 सीधर और डाट पर क्लिक करना नहीं कि नहीं जा डार रटी अए जहीं के कड़के कि रहों सब yüzपलर क्रिक्ट ुसॉ वह होने के बाद में आप पावर बटन पावर पर रिकोरी उपर चले जाएए पावर बटन दबा दीजिए बस उसके बाद में आपका स्मार्ट फून शूरू हो रहा है इसे तोड़ा टाइम लगता है पास 10 मिनिट जरूर लगते है इसलिए घबराएं ना जेके फिर आध़ खरीदा होगा वैसे दिखता है एक अग चैन। अब आ अयह अब एंड्रोइड इस अपडेटिंग अब डेटियं अब गेटिंग रहा है वह जित्ते भी आप है इसमें उनको सब को यह कर रहा है वह स्कीन कर रहा है लगते का शृपरेशन कर रहा है यह लेगता है इसके बाद में लैंग्वेज आता है आपका इंग्लीश कर दीजे इंडिया का लैंग्वेज अपना बाद इंग्लीश इंडिया करके नेक्स कर दीजे इसके बाद में अगर आपको मोबैल में स्वीम होगा तो वो खुदी चलेगा मेरे पास स्वीम नहीं था मैंने स्वीम से नहीं किया वाइफाई लिया है तो वाइफाई से मैंने कनेक किया है अगर आपका स्वीम होगा तो वो स्वीम में अपने आप मोबैल लटा अन हो जाए इसके बाद में आपकी email id पूछेगा वो डाल दीजे अगर होगा तो email id डाल दीजे पूरानी या पिर आपको new create करने पड़ेगी email id email id डाल देता हूं मैं अपनी मेरी email id जो है इसके बाद में वो password भी पूछता है password डाल देता हूं मैं अपने वाला इसने कर देता हूं मैं नेच्ट करने के बाद में एक new slide आएगी जस्ट सेकेंड चेकिंग पॉर information बोल रहा हूं इसमें debit card credit card का अगर आपको इसमें डारेक नमबर डाल रहा हूं तो डाल सकते अपना card number नहीं होगा तो छोड़ दीजिए और रिमाइंड मी लेटर इपर क्लिक करके next कर दीजिए कि उसके बाद में नीचे नीचे जाईए सब पर अपने आप क्लिक ही रहता है आपको नीचे नीचे जाना है पर आपको सीदा नीचे जाके नो थैंक्स पर करके next करना है फिर उसके लेटर कर दीजिए बस आपका फोन हो गया है पूरा रिसे अब न्यू लूक में हो गया है पूरा वह तो थैंक्यू पर वाचिंग दिस वीडियो बने रही हमासा देखते रहे ग्याजट टूआ यह यह करके देखाओ यह तर यह अब यह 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 करके देखाओ